Hello my beautiful souls, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। गाइस, एक जनरल कलेक्टिव Timeless रीडिंग है, जब भी आपकी स्क्रीन तक आएगी तब आपसे रेजोनेट करेगी और जितना आपसे रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। सभी जोडियक साइंस के लिए ये रीडिंग होती है एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी के लिए है। ओके, चलिए देखते हैं कि आपके जो पर्सन है करंट में क्या सोच रहे हैं। एंड आज फुल मून भी है, ओके, और आज चंद्र ग्रहण भी है, सो, अपने आप को प्रोटेक्ट कीजिएगा। चलिए देखते हैं क्या निकल कर आता है। प्लीज गाइड कीजिए हरिहरा, क्या फुल मून की एनर्जीज, चंद्र ग्रहण की एनर्जीज का असर हो रहा है मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की एनर्जीज पर? Please guide me. Okay guys, तो मैं आप लोग सब लोगों को thank you बोलना चाहूँगी। कल काफ़ी सारे लोगों को कमेंट्स आए, ठीक है, मेरी आ, मेरे लिए अभी फ़िलहाल में मुझे अच्छा लग रहा है। Thank you so very much आप लोगों के इतने सारे प्यार, इतने सारे कमेंट्स के लिए। आपका प्यार मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रीशियस है। Thank you, thank you so very much. Okay, पहला मैसेज जो एंजल्स ने दिया है कि आपके जो पर्सन है इनका पर्सपेक्टिव चेंज होगा, इनका नजरिया, यहाँ पर एंजल्स मैसेज दे रहे हैं, इनका नजरिया चेंज होगा, ठीक है। ये जो असर डालेगा फुल मून एंड ये जो <clears throat> चंद्र ग्रहण लग रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये आपके पर्सन की एनर्जी में, कलेक्टिव में जो असर डालेगा वो ये कि इस पर्सन की सोच बदलेगी, ठीक है, इस पर्सन का चीजों को देखने का तरीका बदलेगा, नजरिया बदलेगा, ठीक है। ये अभी इनकी, इनका ये जो है ना परसेप्शन शिफ्ट होगा चीजों को देखने का, ठीक है। और ये यहाँ पर जितना ज्यादा हो सके मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने आप को ना बोझ से हटाएंगे, ठीक है। जितना ये बोझ लेकर बैठे रहते हैं कि मुझे ये करना ही है, ये तो मुझे मेरे लिए ही बना है, ये अगर मैं नहीं करूंगी तो क्या होगा, इससे मैं बंधा हुआ हूँ, बंधी हुई हूँ, ठीक है। ये जो दुनिया भर का जो आप अपने ऊपर सर के ऊपर चीजें लेते हो ना, इससे यूनिवर्स रिलीज करेंगे। यहाँ पर कलेक्टिव में पहली एनर्जी यही निकल कर आ रही है, मतलब इस फुल मून के बाद, ठीक है, और इस एनर्जी के बाद आप सब लोगों को ही, ये तो कलेक्टिव की एनर्जी है, तो आप सब लोगों को ही थोड़ा लाइट फील होने वाला है। आपको ऐसा लगेगा बहुत सारा वजन आपके सिर के ऊपर से किसी ने हटा दिया। ये आपके पार्टनर के लिए भी है मैसेज और ये आप लोगों के लिए भी है, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा मैसेज एंजल्स दे रहे हैं, बिछड़े हुए लोग मिलेंगे, ठीक है, ये एंजल्स मैसेज दे रहे हैं। यहाँ पर दूसरी लाइन चैनल हो रही है, बिछड़े हुए लोग मिलेंगे, ठीक है। बिछड़े हुए मतलब देखिए जिनके बीच में बिना मतलब विवाद चल रहा था, चाहे वो भाई भाई हो, चाहे भाई बहन हो, चाहे, ठीक है, ये मतलब इस तरीके का मैसेज आ रहा है यहाँ पर कि आपकी अगर किसी के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी, किसी के साथ भी, चाहे आप हो चाहे आपका पार्टनर हो, एंड वो बॉन्डिंग खराब हुई है समय के साथ, ठीक है, चाहे वो भाई भाई में हो, चाहे भाई बहन में हो, चाहे हस्बैंड वाइफ में हो, चाहे लवर्स में हो, किसी में भी हो, अच्छी खासी बॉन्डिंग अगर खराब हुई थी तो बिछड़े लोग मिलेंगे, यानी कि दो अच्छे दोस्त थे तो वो मिलेंगे, दोनों दो अच्छे भाई थे उनमें अच्छी बातें होती थी तो वो दोनों पास आएंगे। मतलब यहाँ पर जिनके बीच में बिना बात के विवाद चल रहा था वो चीजें यहाँ पर एक होगी। ये आपके पार्टनर के लिए भी मैसेज है गाइस, उनकी लाइफ में भी ऐसे जो भी रिश्ते हैं जो बिना बात के खराब हो गए थे, बिना बात के उनमें प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई थी, वो सारे यहाँ पर कनेक्शंस ठीक होंगे, वो रिलेशंस ठीक होंगे, ठीक है। ये दूसरा मैसेज है यहाँ पे। यहाँ पर ये भी नजर आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं कुछ इस तरीके की बातें आपसे यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है, जैसे आपको आपकी तारीफ कर देना या फिर ऐसा कह देना आपसे कि आप कुछ मत बोलिए, वो आपसे बहुत कुछ कहना चाहते हैं, ठीक है, वो आपको चुप करा दे और खुद से बोलते जाए बोलते जाए बोलते जाए। इतना टॉकेटिव आपने अपने पार्टनर को जिंदगी में कभी नहीं देखा होगा जितना आप फुल मून के बाद देख सकते हैं। मतलब फुल मून ऐसा नजर आ रहा है कि इतना ज्यादा इमोशनल कर सकता है व्यक्ति को, ठीक है, इतना ज्यादा इस व्यक्ति को इमोशनल कर सकते हैं ये ये फुल मून, ठीक है, कि आपके जो पर्सन है इनकी इमोशंस इनसे कंट्रोल ही ना हो। और ये मतलब जैसे होता है ना कि अगर पानी जो है वो ओवरफ्लो हो जाए, ठीक है, तो आ, बाहर फैलने लगता है, ठीक है, मतलब ओवर हो सकता है ये, इतने इमोशंस इस पर्सन के ज़्यादा हो सकते हैं कि ये बाहर फैलने लगे, यानी कि इतना ज़्यादा कि आपको दिखाई दे जाए, ठीक है। यहाँ पर ये मुझे मैसेज मिल रहा है, ये यहाँ पर है, मतलब आपसे आप ये इस चीज़ के लिए रेडी रह सकते हैं कि आपकी जो पर्सन की दिल की बहुत सारी ऐसी बातें निकल कर बाहर आ सकती हैं, क्योंकि बहुत इमोशनल करेगा ये फुल मून, ये भी मैसेज है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा भी है गाइस कि जो बिल्कुल ही अकेले हैं, जिनके पार्टनर बिल्कुल भी बिल्कुल ही अकेले हैं और किसी का साथ नहीं मिल रहा है उनको, अकेले ही सारी चीज़ों से डील कर रहे हैं, या फिर इस तरीके का मैसेज भी है कि जो मेरे व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स ने उनको बिल्कुल अकेला छोड़ दिया था, पर जरा सा भी उनका साथ नहीं दे रहे थे, तो यहाँ पर आपके जो पर्सन है ये आपकी तरफ मदद का और साथ का हाथ बढ़ाएंगे, यानी कि ये आपको ऐसा रियलाइज करवाएंगे कि इस दुनिया में कोई है जो आपके लिए है, जो आपके लिए खड़ा है, या फिर जो आपकी समय पड़ने पर मदद कर सकता है। इस तरीके का एहसास आपका पार्टनर आपको डेफिनेटली दिला सकता है यहाँ पे, ठीक है। ओके गाइस, तो इस फुल मून पर मेडिटेशन ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये फुल मून और एक चीज़ मैं बता देती हूँ, किसी से झगड़ा अवॉइड करें, ठीक है, बाहर जाना भी अगर ना ज़रूरत पड़े तो बिल्कुल अवॉइड करें, ठीक है। अगर मतलब अगर बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी नहीं है तो आप जितना हो सके चैंटिंग कर सकते हैं, या फिर आप जितना हो सके दूर लोग अगर आपको पोक करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको ट्रिगर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्हें अवॉइड करिएगा, रिस्पॉन्स भी बहुत सोच समझ के कीजिएगा, रिएक्ट तो बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कोई ना कोई इमोशन आपका सरफेस डेफिनेटली होगा जो आपको हिट कर सकता है और उसका रिजल्ट ये आएगा कि आपकी पर्जिंग हो जाएगी अच्छी खासी और आपको रोना आएगा, ठीक है। तो पर्जिंग तो ओके है, लेकिन किसी के साथ विवाद नहीं होना चाहिए, सो इससे थोड़ा सावधान रहिएगा। अगर कोई कुछ बोलता है एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दीजिएगा। यहाँ पर वुम्ब हीलिंग का बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है, ठीक है, आपके पार्टनर की तरफ। और मुझे लगता है कि इनर चाइल्ड हीलिंग, ठीक है, और वुम्ब वुम्ब हीलिंग, ये मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। यहाँ पर पी लेटर है, ये स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है पी लेटर वालों के लिए। हम्म आपके पर्सन के मैसेज, आपके पर्सन जो है वो आपको ये भी बोल सकते हैं कि आखिर वो आपसे भाग क्यों रहे थे, ठीक है। आपको इस बात का आंसर देगा आपका पार्टनर जब वो आएंगे ना और आपसे ये पूछेंगे, आप पूछ सकते हैं उनसे कि भाई ये बता दो इतने समय से अगर तुम मुझे चाहते हो या चाहती हो तो, तो तुम मुझसे भाग क्यों रहे थे, या तुमने मुझे ब्लॉक क्यों कर रखा था, या फिर तुम मुझसे दूर क्यों थे। ये आंसर, ऐसे आंसर्स देंगे आपको, इतने अटपटे आंसर देंगे गाइस, क्योंकि उस इंसान को खुद ही नहीं मालूम कि आपसे भाग क्यों रहा था, ठीक है। जब कोई इंसान आपको चाह रहा है उसके बाद वो आपसे क्यों भाग रहा है, ये आपको बहुत ही अटपटे आंसर देने वाले हैं। यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है क्योंकि वो कुछ इस तरीके का आंसर आपको दे सकते हैं कि भाई मुझे ही नहीं पता कि मैं क्यों भाग रहा था। एंड कल किसी ने एक मैसेज किया था कि उसका एक साल के बाद उसके पार्टनर ने उसे क्लैरिटी दी है, पूरा एक साल ले लिया उसके पार्टनर ने उसे क्लैरिटी देने में, एंड फाइनली सॉरी भी बोला है और क्लैरिटी भी दे दी है, ठीक है। भाई वो जो भी इंसान था बहुत खुश था कल। इस पर्सन को एक स्ट्रॉन्ग गलती का अपने रियलाइज होने वाला है इस फुल मून पर। यहाँ पर कलेक्टिव में एनर्जी बता रही हूँ। यहाँ पर एंजल्स मैसेज दे रहे हैं कि फुल मून पर आपके जो पार्टनर हैं उनको स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशन इस चीज का होगा यहाँ पर कि आप दोनों के रिश्ते के बीच में लोगों को इंटरफेयर करने का काम आपके पार्टनर ने करने दिया है, ठीक है। जब तक कोई काम आप दूसरों को करने की इजाजत ना दो, वो घुसकर आपकी लाइफ में वो काम नहीं कर सकते। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि आप ही मौका देते हो भाई अगलों को कि आओ हमारे रिश्ते में बोलो, हमारे रिश्ते में बात करो, हमारे रिश्ते में कुछ भी बोलो, कुछ भी करो, ठीक है। तो मतलब आपके जो पर्सन है वो ऐसा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, यानी आप एंजल्स की तरफ से भी ये मैसेज ले सकते हैं कि आपके जो पर्सन है उनको सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशन इस चीज का ऊपर होगा कि तीसरे को बोलने का मौका आपके रिश्ते में आपके पार्टनर ने क्यों दिया, ठीक है। आपकी साइड से दिया है तो आपके पर्सन ये चीज आपसे भी बोल सकते हैं कि आपने किसी तीसरे को इस रिश्ते में बोलने का मौका क्यों दिया या किसी तीसरे को लेकर क्यों आए, ठीक है। चाहे वो बोलने के लिए हो, चाहे तोड़ने के लिए हो, चाहे आ, समझाने के लिए हो या समझ के लिए हो। आप जब दो लोग मैच्योर हो तो तीसरे की जरूरत क्यों है? दोनों लोग मैच्योरिटी के साथ कनेक्शन चला लेते, बट यहाँ पर कोई तीसरे को लेकर आया है समझाने के लिए या फिर तोड़वाने के लिए या फिर जैसे भी, तो आपके जो पर्सन है इनको सबसे स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशन इसी चीज पर हो रही है, किसी भी तीसरे को कभी भी कनेक्शन में लेकर नहीं आना चाहिए। कोई भी तीसरा अगर कनेक्शन में आ रहा है, चाहे उसे आपने मदद के लिए बुलाया हो, चाहे आपने उसे जेलसी रखो जेलसी करवाने के लिए बुलाया हो, चाहे आपने उसे आ, इसके लिए बुलाया हो कि आप दोनों को समझाएगा, ठीक है। तीसरा जब भी रिश्ते में आएगा तो वो तोड़ेगा, ठीक है। उसका कभी भी आना शुभ नहीं हो सकता है, क्योंकि तीसरा कभी भी रिश्ते को जोड़ने नहीं आता है। लोगों को बने बनाए कनेक्शन तोड़वाने में मजा आता है। तो कभी भी किसी को भी अपने कनेक्शन में इनवाइट ना करे कि आओ मेरा कनेक्शन सुलझवा दो, उससे बात कर लो, मुझसे बात कर लो। यहाँ पर आप खुद अपने कनेक्शन में आप दोनों जैसे हो वैसे बात करो, खुद को अनब्लॉक ब्लॉक ना करके खुद एक दूसरे से बात करो, वो ज्यादा बेटर है किसी तीसरे को लाने की बजाय। ये चीज आपके पर्सन को यहाँ स्ट्रॉन्ग रियलाइज होने वाली है। कभी भी कनेक्शन में दो लोग के कनेक्शन में तीसरे को ना लेकर आए, ठीक है। तीसरा जब भी आएगा दो लोगों के बीच में बनवाएगा नहीं, बिगड़वा के जाएगा, ठीक है। <laughs> ये बिल्कुल फैक्ट है। आपकी पर्सन की जो स्थिति है, एंजल जो मैसेज दे रहे हैं वो इस तरीके की हो गई थी जैसे वो ना बॉडी जाम कर देना, बिल्कुल बॉडी बिल्कुल जमा देना, ऐसा फ्रीज कर देना।
और दिमाग को कॉन्टिन्यूसली चलाना, मतलब ऐसे आप इस तरीके से इस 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 जो ये पिक्चर दिख रही है इसको कहीं इस तरीके से देख सकते हैं, ऐसे आपकी बॉडी को किसी ने फ्रीज कर दिया है और दिमाग कॉन्टिन्यूसली काम कर रहा है और दिमाग पे कोई ना कोई बार बार कुछ ना कुछ बोल कर जा रहा है। ये मैसेज होता है गाइस कहीं ना कहीं कि आप अपनी लाइफ में इतने बुरे स्टक हो चुके हैं कि आपसे एक्शन एक भी नहीं लिया जा रहा है, यानी आपकी बॉडी बिल्कुल नहीं चल रही है और आपका दिमाग लगातार किसी के कंट्रोल में है, कोई दिमाग आपका लगातार कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर एंजल्स मैसेज दे रहे हैं कि जितने लोगों की भी स्टक सिचुएशन है वो बाहर निकलेंगे, जिनके भी पार्टनर स्टक सिचुएशन में उनको डाले हुए हैं वो क्लैरिटी देंगे, ठीक है। आपको डेफिनेटली इस हफ्ते में क्लैरिटी मिलेगी, ऐसा एंजल्स यहाँ मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आप किसी को भी लंबे टाइम तक स्टक नहीं कर सकते। यहाँ पर ये मैसेज है, जो भी क्लैरिटी चाहते हैं, सेवन और फोर नंबर है उनको, सेवन फोर और वन वन सेवन फोर यहाँ नंबर है, उनको क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है। ये यहाँ पर मैसेज आ रहा है। चलिए हम देखने की कोशिश करते हैं कि कार्ड्स आप लोग को क्या बताते हैं। प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, जो भी मेरे व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। गाइज यहाँ पर जस्टिस मैनिफेस्ट हो रहा है, ठीक है। आप लोगों के यहाँ कलेक्टिव में जस्टिस मैनिफेस्ट हो रहा है, ठीक है। इस वक्त जो कलेक्टिव में एनर्जी चल रही है, अवेकनिंग की, अवेकनिंग का जो प्रोसेस चल रहा है, उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके साथ किसी न किसी प्रकार का इनजस्टिस हुआ है। यहाँ पर एंजल साफ मैसेज दे रहे हैं, जस्टिस मैनिफेस्ट हो रहा है। पहली चीज तो क्या है गाइस, पहला पहला यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि आपके जो पर्सन है इनके सा, इनके सामने कुछ ना कुछ शादी रिलेटेड इशू डेफिनेटली होगा। ये four of wands and three of swords की एनर्जी है। आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो कार्मिक के साथ मैरिज कर ली, आपकी मैरिज कर, आपसे मैरिड थे, उसके बाद कार्मिक के साथ मैरिज की है, ठीक है, या फिर कार्मिक मैरिजेस में फंसे हुए हैं। देखिए कार्मिक सिचुएशंस एंड होंगी क्योंकि इस वक्त में जो फाइव डी जो अर्थ है वो अपने आप को फिफ्थ डायमेंशन में खुद शिफ्ट कर रहा है, ठीक है, तो लोग ऑटोमेटिक होंगे।
ठीक है। लोगों का रहन सहन, खाने पीने का तरीका कलेक्टिव में बहुत ज्यादा बदलेगा। वो अपने आप को चेंज करना चाहे या ना करना चाहे, चीजें उनकी लाइफ में घुमाई जाएंगी, ठीक है, क्योंकि अर्थ ही अपने आप को शिफ्ट कर रहा है। तो यहाँ पर इस चीज का असर होगा, क्योंकि कार्मिक पैटर्न्स जो भी है वो छूटेंगे। जब जब लोगों की वाइब्रेशन एनर्जी मैच नहीं करती है, वो अलग होते हैं, वो सेपरेट होते हैं। तो ये भी एक तरीका होता है। बहुत सारे लोगों का सवाल आता है कि कार्मिक कैसे चले जाते हैं लाइफ से। कार्मिक ऐसे चले जाते हैं कि कार्मिक्स आपकी वाइब्रेशन को मैच नहीं कर पाते हैं, ठीक है। क्या होता है जब आप किसी कार्मिक के साथ रहते हैं और आप अपना एक लेसन लर्न कर लेते हैं, या फिर जो चीजें आपको उनसे सीखनी है आप जब वो सीख लेते हैं, तो यानी कि आप मैच्योर हो गए, आप मैच्योर हो गए और अब आप उनके स्तर पर नहीं रहे। कहीं ना कहीं आपका वाइब्रेशन लेवल चेंज हुआ होगा, आपका फ्रिक्वेंसी चेंज हुआ होगा। जब आपका वाइब्रेशन चेंज होता है तो आप ऊपर जाते हैं, ऊपर जब आप एक्सेप्टेंस में आते हैं या फॉरगिवनेस में आते हैं तो ऊपर की तरफ आप आए, तो वो ऑटोमेटिक वो सिचुएशन आपकी लाइफ से चली जाती है, ठीक है। क्योंकि कभी तो ऐसा टाइम आएगा कि आप अपने आप को चुनेंगे या अपने आप को प्रायोरिटी पर रखेंगे, अपना वाइब्रेशन शिफ्ट करेंगे। कभी तो आप टाइमलाइन जंप जंप करेंगे, कभी तो आप कहेंगे कि भाई नो, अब मुझे और नहीं सहना, मैं बार बार इस तरीके की जिंदगी को नहीं जी सकता या नहीं जी सकती। जब आप वो कह देते हैं, यानी कि आपने वहां पर एक सिचुएशन को एंड किया, आपने अपना टाइमलाइन जंप किया, आपने अपना टाइम शिफ्ट किया, ठीक है, आपने एक एक लेवल ऊपर गए आप, जैसे ही आप ऊपर गए कार्मिक सिचुएशन आपकी लाइफ से खत्म, वो वाला चैप्टर क्लोज। तो यहाँ पर ऐसा नजर आ रहा है कि ऐसे जो भी मैरिजेस में है गाइस, उनकी देखिए यहाँ पर मैं सीधी बात बोलती हूँ कि जो आपका नहीं है उसे निकाल दो, उतना ही रखो जो आपके हक का है, बिना मतलब दूसरे का हक मारने की कोई जरूरत नहीं है। यानी कि आपके हिस्से में ईश्वर ने अगर इतना दिया हुआ है तो ये आपका अधिकार है। इसके बाद का अगर आप अपनी जिंदगी में चाहते हैं तो आप खुद मेहनत करिए और अर्न कीजिए। जैसे मान लीजिए यूनिवर्स ने आपको इतना इतना देकर रखा है, ठीक है, तो इस पर आपका अधिकार है, ठीक है। अब इसके अलावा भी अगर आपको अपनी दुनिया में कुछ भी चाहिए, जो भी आप कमाना चाहते हैं, तो आप उसके लिए मेहनत करिए, आप उसके लिए एफर्ट्स लगाइए और आप <clears throat> और ज्यादा कमाइए, ठीक है। लेकिन आपने क्या किया, ये यूनिवर्स ने आपको दिया था, ये किसी और को दिया था। आपने क्या किया, आपने कहा मैं इसको भी ऐसे उठाकर अपने लाइफ में ले आऊंगा, ठीक है। बस यूनिवर्स कहते हैं ये पॉसिबल नहीं है, तुम किसी का हक नहीं मार सकते। अगर तुमने ऐसा करने की कोशिश की तो एनर्जी बैलेंस होती है, ठीक है। जैसे बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि वो दूसरों का हक मारते हैं, ठीक है, दूसरों को हिस्से का पैसा मार लिया <laughs> उसके बाद वो पैसा उनका कहाँ से निकलता है, कभी बीमारी में निकलेगा, कभी किसी गलत काम में लगेगा, लेकिन वो शुभ चीजों में खर्च नहीं होता है। तो उसका मतलब ये होता है कि आप हमेशा अपने पास वैसी ऊर्जा रखें जो आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी को क्रिएट करे। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि जो भी एक्स्ट्रा है उसे बाहर निकालो, ठीक है। मतलब जो जो भी तुमने एक्स्ट्रा खर्च एक्स्ट्रा रखा हुआ है जो तुम्हारे हिस्से का नहीं है, जिसके लिए तुमने मेहनत नहीं की है, उसको बाहर निकाल दो। ये तो जो जो तुमने मेहनत की है, जो तुम्हारे भाग्य का है, जो तुम्हारे हिस्से का, उसको अपनी लाइफ में रख लो, ठीक है। बाकी की सारी चीजें बाहर निकाल दो। यानी कि कुछ ऐसे कनेक्शंस जो नहीं बने थे, ठीक है, जो ज़बरदस्ती के बनाए गए थे, जिनमें बहुत ज़्यादा वासनाएं थी, बहुत ज़्यादा लस्ट था, सब सब खत्म होंगे ये, ठीक है। यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है एंड यहाँ पर एक नई शुरुआत का मैसेज दे रहे हैं एंजल्स, ठीक है। Ace of wands with nine of cups, यहाँ पर एक नई शुरुआत का मैसेज है एंड यहाँ two of pentacles and three of wands है। तो यहाँ पर ये है गाइस कि आपके जो पर्सन है लंबे समय से जगल कर रहे हैं, तो इनकी जगलिंग सिचुएशन भी यूनिवर्स खत्म करेंगे। ये भी मैंने शायद कई बार रीड किया हुआ है कि आप तभी तक जगल करते हैं तब तक आपको क्लैरिटी नहीं मिलती जब तक कि आपका कर्मा बन रहा है, जब तक कोई लेसन बन रहा है जो आपको सीखना है। जब तक आप वो सीख नहीं जाते तब तक आपको क्लैरिटी नहीं मिलती। क्लैरिटी आपको तब मिलती जब आप अपना वाइब्रेशन रेज करते हैं, चीज़ों को ठीक तरीके से सीख लेते हैं या एक्सेप्टेंस में आ जाते हैं, तब जाकर आपको क्लैरिटी मिलती है। ये यहाँ पर एंजल्स बता रहे हैं आपके पार्टनर के कार्ड्स के द्वारा, ठीक है। आपके जो पर्सन है इनकी सोच आपको लेकर कुछ इस तरीके की है फिलहाल की आपको लेकर ये बहुत अच्छा सोच रहे हैं, लेकिन अपनी जिंदगी की कार्मिक सिचुएशन से बहुत ज्यादा परेशान है। आप तो बहुत ही अच्छी जिंदगी जी रहे हो गाइस, ठीक है। आप अपनी सिचुएशन पहले खत्म कर चुके हो, यानी आप पहले उन सारी चीजों को फेस कर चुके हो। आपके पर्सन मतलब बाद में कर रहे हैं, कहीं ना कहीं मैस्कुलिन एनर्जी बहुत ही स्टबर्न होती है, इतनी आसानी से ये लोग अवेकन ही नहीं होते। यूनिवर्स आपको अवेकनिंग रीडिंग के थ्रू भी करा सकते हैं कि रीडिंग तक भेज दिया और आप अवेकनिंग को चुन लें और अवेकनिंग तक चले जाएं। मैस्कुलिन एनर्जी इतनी स्टबर्न होती है कि इनको इतने ट्रिगर्स दिए जाते हैं तब भी ये लॉजिकल माइंड लगाना बंद नहीं करते, तब भी ये इस चीज़ को मानना शुरू नहीं करते कि यहाँ पर कोई तीसरी पावर भी है जो कंट्रोल करती है इस दुनिया को, ठीक है। उन्हें ऐसा लगता है हम कंट्रोल करते हैं, उनको ऐसा लगता है कि सारा कुछ हम चला रहे हैं। इतने उनको ट्रिगर्स दिए जाते हैं, इतना उनको रियलाइज करवाया जाता है कि कोई और है जो इस जर्नी को चला रहा है। जब बहुत ही ज्यादा स्टबर्न इंसान है उनको तो तब उससे तोड़ा जाता है जिस चीज पर उनका सबसे ज्यादा you know बहुत नाज होता है, तब जाकर कहीं ना कहीं उनकी अवेकनिंग स्टार्ट होती है और उनको समझ में आता है कि नहीं कोई और भी है जो इस दुनिया को चला रहा है, सिर्फ हम ही नहीं है, ठीक है। तब जाकर ऐसे ढीठ लोगों की अवेकनिंग होती है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके के मैसेजेस निकल कर आ रहे हैं। जल्दी से अल्फाबेट्स देख लेते हैं गाइस, आपके पार्टनर के मैसेज भी लेंगे आपके लिए। We were always meant to be meant to meet, it was written in the stars. इस पर्सन को कहीं ना कहीं मालूम है जिनका मिलना नसीब में लिखा होता है उनको पता होता है कि हम मिलेंगे। Don't pressure me, please give me some time, ठीक है। लेकिन फिर भी ये प्रेशर कोई, ये पर्सन जो भी है कोई प्रेशर नहीं लेना चाहते। कह रहे हैं कि आप उन पर कोई प्रेशर नहीं डालो, जो भी चीजें होंगी उनको यूनिवर्स के थ्रू होने दो, ठीक है। मैं खुद एक्शन में नहीं आऊंगा, यूनिवर्स के थ्रू मैं एक्शन में आऊंगा, ऐसा कुछ बोल रहे हैं। तुम्हारी मुस्कुराहट मेरे लिए अनमोल है, जब भी मैं याद आऊं मुस्कुरा दिया करो, समझना मैंने मुस्कुरा दिया। And I just want you to be happy, I love you. ये कह रहे हैं ये आपको हमेशा खुश देखना चाहते हैं, आई लव यू, ठीक है। अल्फाबेट सीखते हैं।
ओके, यहाँ पर है N O J H B L and thirty number है। ओके सो गाइज डेफिनेटली इस रीडिंग को क्लेम करें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रीडिंग है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.